नमस्कार मेरे प्यारे साथियों। आज तीस जनवरी है और आज का दिन हम लोग बलिदान दिवस के रूप में मनाते हैं। क्यों? क्योंकि आज ही के दिन नाथूराम Godse ने महात्मा गांधी की हत्या कर दी थी। बिरला भवन में शाम की सभा में जब महात्मा गांधी उपस्थित हुए तो उसी समय अपने व्यक्तिगत रिवाल्वर से गोली मारकर नाथूराम Godse ने महात्मा गांधी को सदा सदा के लिए सुला दिया। यह शब्द थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है, लेकिन चलो मैं ये मान लेता हूँ कि आज ही के दिन महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई थी। यहाँ सवाल कई पैदा होते हैं। ऐसा कहा जाता है कि मृत्यु के समय उन्होंने हे राम शब्द कहे थे और बहुत सारी चीज़ें एसोसिएट हो गई धीरे धीरे। और हमारे जनमानस के राष्ट्रपिता के रूप में महात्मा गांधी की एक प्रतिष्ठा है। अच्छी बात है, होना भी चाहिए, क्योंकि आखिरकार गांधी ही वो व्यक्ति थे जिनको हम लाख कुछ कहने के बावजूद अगर भारतवर्ष में उत्तर से दक्षिण तक, पूरब से पश्चिम तक हर वर्ग सर्वमान्य नेता के रूप में अगर किसी को देखता था तो गांधी ही थे। इसमें कोई दो राय नहीं है कि अगर GANDHIJI न होते तो हो सकता है भारत के आंदोलन की दशा और दिशा कुछ और होती, वो कुछ भी हो सकती है, बहस का विषय हो सकता है, इस पर हम नहीं जाना चाहेंगे। यह बात भी सत्य है कि उन शक्तिशाली अंग्रेजों के सामने लड़ने का जो हथियार GANDHIJI ने खोज निकाला था उसका कोई काट नहीं था उन अंग्रेजों के पास भी। इसीलिए समय समय पर उनको GANDHIJI झुका दिया करते थे अंग्रेजों को और अपनी बात को मनवा लेते थे। वो चाहे अपने पहले आंदोलन की बात करें भारत में, जो कि नील आंदोलन की बात करें या और भी बहुत बड़े बड़े। यह बात भी सत्य है कि GANDHIJI हर चीज़ को साफगोई से स्वीकार करते थे बिना किसी लाग लपेट के, जैसा कि उनकी आत्मकथा में प्रदर्शित होता है। बहुत सारी कथाओं को, अपने जीवन की घटनाओं को निकाल करके लिखा है। माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ, सत्य के साथ मेरे प्रयोग और, और भी किताबें जो हैं, GANDHIJI की आत्मकथा भी जो है। तो ये सारी चीज़ें अगर उन किताबों को आप पढ़िए तो आपको लगेगा कि जिन रहस्यों को शायद ही कोई खोज करके अपनी निकाले बाहर, उसको GANDHIJI ने निकाल दिया बाहर। यह उनकी सत्यवादिता को दिखाता है कि वो वाकई में एक सत्यवादी इंसान थे। अपने विषय में भी लिखते वक्त उन्होंने कोई कोताही नहीं किया। ये नहीं सोचा कि समाज इन तथ्यों को पढ़ करके क्या कहेगा। तभी तो आक्षेप करने वाले उनके विषय में तमाम बातें बोल देते हैं कि उन्होंने अपनी आत्मकथा में ये लिखा है, अपनी आत्मकथा में वो लिखा है। हाँ सुनते होंगे आप लोग भी तमाम वीडियोज के माध्यम से। तो इस, ये सब गुण जिनके अंदर होंगे वो महामानव ही होगा, जैसा कि GANDHIJI थे। और आज भी माना जाता है, लगभग जनमानस यही मानता है। फिर सवाल ये पैदा होता है कि बगल में जो दूसरा शख्स है, जिनका नाम नाथूराम Godse है, ऐसा क्या हुआ कि नाथूराम Godse को गोली चलानी पड़ी? तो नाथूराम Godse का ऐसा मानना था कि GANDHIJI हमारे लिए भी उतने ही पूज्य हैं जितना पूरे देश के लिए हैं। GANDHIJI के योगदान को नकारा नहीं जा सकता है, GANDHIJI की सत्यवादिता को नहीं नकारा जा सकता, लेकिन GANDHIJI के कुछ फैसलों से सनातन धर्म के मानने वालों को चोट पहुँचती पहुँची है। बहुत सारे ऐसे तथ्य दिए हैं नाथूराम Godse ने। उनका बयान अब तो गूगल पर उपलब्ध हो जाता है, आप लोग देखिए कि नाथूराम Godse ने अपने अंतिम बयान में जज के सामने क्या कहा था। तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं। और उसमें उन्होंने स्वीकार किया कि हमारे लिए भी उतनी पूजनीय है। इसीलिए जब प्रार्थना सभा में नाथूराम Godse पहुंचे अंतिम दिन, तो उन्होंने GANDHIJI का पैर छू करके उनको प्रणाम किया। अपने मन ही मन ये स्वीकार किया कि मैं गलत कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी ये स्वीकार किया कि हिंदू धर्म को, सनातन धर्म की रक्षार्थ ये कदम जरूरी है। अब ये कितना सही है कितना गलत है ये तो जनमानस के ऊपर छोड़ देना चाहिए, न कि हमें वन वे फैसला देना चाहिए चाहिए। लेकिन यह बात तो सत्य है कि दोनों व्यक्ति के तर्क अपनी अपनी जगह पर सही थे। नाथूराम Godse का भी जो कथन था वो अपनी जगह पर सही था, ऐसा नहीं कि कोई गलत कर रहे थे, लेकिन GANDHIJI भी अपनी जगह पर सही थे। चलिए इस आशय के साथ GANDHIJI को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं और सत सत नमन करते हैं। नाथूराम Godse को भी अनेक अनेक प्रणाम करते हैं। यह तो लॉन्ग टर्म में इस बात का निर्णय होगा कि कौन सही है कौन गलत है, लेकिन अगर किसी ने कि मन में GANDHIJI के प्रति उतनी ही श्रद्धा थी जितना आम आदमी के प्रति, आम आदमी की GANDHIJI में श्रद्धा थी, तो उसमें नाथूराम Godse भी एक व्यक्ति थे।
जैसा कि उन्होंने अपनी बयानों और भाषणों में, लेखों में उपलब्ध किया है। तो इसलिए नाथूराम Godse को भी सत सत नमन। और GANDHIJI को तो है ही है भाई, GANDHIJI निश्चय ही एक महापुरुष हैं। धन्यवाद, नमस्कार।